प्रश्कार वेब दुनिया नियूस में आपका स्वागत है और नज़र डालते है अचकी प्रमुख ख़वरों पर CBI ने बदला था विजय मालिया का नोटिस उद्यपदी विजय मालिया के देश से बाहर जाने को लेकर आलोचना जेन रही CBI ने उनके खिलाव जारी निगरानी नोटिस के रुख पे बदलाव किया था CBI ने नोटिस जारी करने के एक माह के भीतर ही इसे देश से बाहर जाने के दारान हिरासक में लेने से बदल कर सिर्फ उनकी यादरा यूशना के बारे में जानकारी देने तक सिमित कर दिया था यह जूशना CBI के लिए और शर्मनाख सिटी पैड़ा करने वाली है जाच एजनसी पर पहले ही मालिया के प्रती नर्मी दिखाने के आरोप लग रहे है मालिया के खिलाव IDBI बैंक के लो सो करोड रुपे के रून डिफॉल्ट मामले में CBI की जाच चल रही है क्रू मेंबर्स में विवाद दो घंटे देर से उड़ा विमान एर इंडिया की उड़ान में जालक दल की एक महिला एवं एक पुरुष सदस्य की बीच लड़ाई होने के कारण दो घंटे की देरी हुई गतना को लेकर दोनों को निलंबित कर दिया गया उड़ान में कुछ सांसदो और लोकर शाहो सहीद 158 यात्री सवार्थ है गतना गुरुवार्शा हुई जब एर इंडिया की उड़ान कोची के लिए तयार हो रही थी विमान का अंतिम गत्वेर तीरु अनंतम पुरम था एर इंडिया के प्रमुक और प्रबनिवेशक अश्विनी लोहानी ने कहा कि हमने चालक बल के दोनों सदस्यों को उड़ान में देरी के लिए निलब्बित कर दिया हम एर लाइन में किसी तरह की अनुशासन हिंता बरदाश्ट नहीं करेंगे जेन हु में कनहिया पर हमला जवालाल नहरू युनिवर्सिटी चातरसंग के अध्यक्ष कनहिया कुमार पर कैमपस में ही हमला किया गया है गाजियाबाद के रहने वाले विकास चौधरी नामा के एक यूवक ने हमला किया मीडिया खबरों में बताया जा रहा है कि विकास ने कनहिया पर इसलिए हमला किया क्योंकि उसने भारतिय सेना के जवानों पर बलातकार करने का आरोप लगया था शाम पौने साथ बज़े जब JNU कैमपस में कनहिया अपने साथियों के साथ जा रहा था तब विकास चौधरी नाम का यूवक आया और उसने कनहिया को थपड़ मारने की कोशिश की विकास चौधरी ने कहा कि कनहिया के साथ मौजूब बाउंसरों के हाथ उठाने के बाद उसने कनहिया पर हाथ उठाया विकास का कहना है कि कनहिया कैसे ही आरोप लगा सकता है कि हमारी सेना के जवान बलातकार करते हैं उसने कहा कि वो जब तक इस बयान पर माफी नहीं मांगेगा मैं अंशन करूँगा विकास का कहना था कि मैं कनहिया से देश रोही नारे का बदला लेना चाहता था